Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं Allahabad University non teaching post 2024। यदि आपने group B C ए किसी भी पोस्ट में अप्लाई किया है तो आपके लिए यूज़फुल हो सकती है ये वीडियो, क्योंकि आप लोग के द्वारा ही ये क्वेश्चन किया जा रहा है University Act को लेकर। तो इसमें हम सभी कन्फ्यूज़न को दूर करेंगे कि University Act में हमें पढ़ना है या नहीं, और पढ़ना है तो क्या चीज़ें पढ़नी है। तो सबसे पहले आप लोग एक बात समझ लीजिए कि प्रीवियस ईयर में 2021 में जब इसका विज्ञापन आया था Allahabad University non teaching post का, तो सभी ग्रुप के सभी पोस्ट में, यानी group B, ग्रुप सी और ग्रुप ए, सभी में जो है University Act अलग से रखा गया था, और नोटिंग, ड्राफ्टिंग, ऑर्डिनेंस और इसके अलावा भी कुछ थे फैक्ट जो कि परीक्षाओं की दृष्टि से रखे गए थे, लेकिन आपकी परीक्षा में वहाँ से प्रश्न पूछे ही नहीं गए थे। अगर ये आपके सिलेबस में मेंशन होता है तो आपको पढ़ना तो पड़ता ही है, और ये डिपेंड करता है क्वेश्चन पेपर पे कि हमको एग्ज़ाम में प्रश्न पूछेगा या नहीं। जैसे आपको अगर सिर्फ मैथ आनी होती है या सपोज़ करिए इंग्लिश आनी है, तो इंग्लिश आप सब कुछ टॉपिक अपना पढ़ते हैं। अब ये बात और है कि वहाँ पर क्या पूछा जाएगा, समझ में आ रही होगी आपको बातें। तो ये जान लीजिए इस बार के जो है जो सिलेबस जारी किया गया है, group B का सिलेबस तो जारी है, आप सबने देखा होगा। ग्रुप सी में MTS के लिए सिलेबस जारी है, वो भी आपने देखा होगा। कहीं पर भी किसी भी पूरे नोटिफिकेशन में 2024 के नोटिफिकेशन में कहीं पर भी University Act 2005 या नोटिंग, ड्राफ्टिंग, ऑर्डिनेंस, सब्स्टिट्यूट्स और भी जो भी टॉपिक थे उनसे संबंधित कहीं पर भी कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको इसके लिए अलग से कुछ पढ़ना नहीं है। आप लोग पूछ रहे थे कि जो मैंने आपको University Act के बारे में चीज़ें दी हैं उतना सफिशियंट है या नहीं। देखिए, मैंने आपसे ये चीज़ें बताई कि आपको University Act पूरा नहीं पढ़ना है। आखिर University Act में क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से होती हैं, मैंने इसके लिए अलग से वीडियो बनाई थी और आपको बता भी दिया था कि क्या चीज़ें पढ़नी है। लेकिन फिर भी आप में से कुछ कैंडिडेट हैं जिनको ये कन्फ्यूज़न हो रही है कि हमको ये पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, तो आपको अलग से इसमें कुछ भी नहीं पढ़ना है। अगर आपका इतना ही पढ़ने का मन हो रहा है तो आप वेबसाइट पर जाएँगे और University Act 2005 डालेंगे Allahabad University का, तो पूरा आपको एक मिल जाएगा। कई पेज हैं उसमें, पीडीएफ फॉर्म में उस उसमें है, लेकिन उसको पढ़ लेने से आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि आपके एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाएगा। जब प्रीवियस ईयर में मेंशन थे इनके सिलेबस में, तब इन्होंने मुश्किल से एक दो प्रश्न रखे थे, जबकि वहाँ पर पहले से डिवाइड था कि तीस प्रश्न पूछे जाएँगे, लेकिन तीस में से आए कितने, दो या तीन, और उस बार कैंडिडेट को सभी पढ़ना था। और मैंने भी आप लोगों को, जो लोग पिछली बार भी शामिल थे, मैंने वीडियो उसके लिए अलग-अलग बनाई थी, और पिछली बार का मतलब 2021 में जब विज्ञापन आया था उसके बाद की जो भी टॉपिक थे उसकी अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उसमें हर एक चीज़ है, आपको वहाँ से चीज़ें नहीं पढ़नी है।
आपको यूनिवर्सिटी एक्ट के विषय में एक ओरली जानकारी हो जानी चाहिए कि इसमें क्या है, ये एक्ट में होता क्या है, जो इसमें पूरी धाराएँ बताई गई हैं, कितने हैं, अनुसूची इसमें भी होती है, तो ये सब चीज़ें। तो इससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियो आपको दी है 2024 के लिए, उसके लिए पीडीएफ भी दे दी थी, उसको अगर आप चाहें तो उसको पढ़ लेंगे तो उतना काफ़ी होगा। अलग से इसके लिए इधर उधर नहीं भटकना है, ना ही परेशान होना है कि मैं क्या पढ़ूँ, ठीक है। तो आप बस कॉमन सब्जेक्ट पढ़ेंगे। क्या पढ़ना है आपको? आपको हिंदी इंग्लिश मस्ट है पढ़ना, क्योंकि यहाँ आपको तीस नंबर मिल रहे हैं, सेवेंटी मार्क्स जो आपके बचेंगे आपके इसमें से G K, G S, current, computer और आपके हो सकता है, मतलब मैथ तो नहीं आएगी लेकिन रीजनिंग हो सकता है आने की पॉसिबिलिटी, और रीजनिंग आएगी भी तो कितना, दो तीन प्रश्न से ज़्यादा नहीं आएगी। लेकिन ग्रुप बी पद के लिए अगर आपने अप्लाई किया तो आप में तो रीजनिंग आएगी, आपके सिलेबस में अलग से जो है मेंशन किया गया है। लेकिन ग्रुप सी MTS के लिए बात करूं तो आप लोगों को नहीं पढ़ना है। दूसरी बात इसमें ये भी जान लीजिए, मेरी इतनी बार मैंने बताया भी है कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और अदर पोस्ट के लिए आप लोगों को अभी नोटिस नहीं आई है रिटन एग्ज़ाम को लेकर, लेकिन आप पढ़ते रहिए। ज़रूरी नहीं आप मेरे द्वारा दिए गए वीडियो से पढ़िए, लेकिन अपने सेल्फ स्टडी में ही जो आपके पास बुक हो, जिससे भी आप पढ़ाई करते हो, जी के जी एस, ये सब पढ़ते रहिए, नुकसान तो करेगा नहीं आपको, पढ़े रहेंगे तो आपको ही फ़ायदा रहेगा। अगर एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाते हैं तो बेनिफिट ही उससे मिलेगा। आप skill test पर जितने भी कैंडिडेट हैं, MTS को छोड़ के ग्रुप सी की पोस्ट की बात कर रही हूँ, आप सभी लोग अपने स्किल पे ध्यान दें और कंप्यूटर से रिलेटेड चीज़ें देखें, कंप्यूटर की थ्योरी में भी कुछ चीज़ें देख लीजिएगा, और कंप्यूटर का पूरा ऑफिस पैकेज जो होता है इम्पोर्टेंट, उसको हमारे द्वारा दिया जाएगा आपको। अगर आप और भी कुछ वीडियो चाहते हैं, मतलब अपने से संबंधित जो आपको प्रॉब्लम आ रही है टॉपिक में, तो आप बता सकते हैं, आपको दे दिया जाएगा। दूसरी बात ये है कि कुछ अभ्यर्थी इसमें हैं जो कि इंग्लिश मीडियम से होंगे, लेकिन आप ये मानिए कि सौ में अगर चार कैंडिडेट है तो उनके लिए अलग से इंग्लिश में मटेरियल बनाना फिर उसके लिए करना नहीं हो सकता है। तो आप इस बात को समझिए, ऐसा नहीं है कि आपको जो वीडियो दिए जाते हैं आपको समझ में नहीं आएगा, आपको समझ में सब कुछ आता है। और रही बात उसके लिए अलग से तो मटेरियल अवेलेबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। बाकी क्योंकि इसमें मैक्सिमम कैंडिडेट जो है हिंदी मीडियम के हैं, तो कंटेंट भी जो है उस इसीलिए उसी में आपको दिए जाते हैं और बाकी चीज़ें टेलीग्राम पर शेयर की जाती हैं। और इसमें इतनी बड़ी चीज़ नहीं है कि आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए इंग्लिश जो आनी है पंद्रह क्वेश्चन तो इंग्लिश में ही आएगी, हिंदी जो पंद्रह क्वेश्चन आने हैं तो वो आप चाहे इंग्लिश मीडियम के हो चाहे हिंदी मीडियम के हो, देना तो हिंदी में हो गया, ठीक। आपके ये तीस क्वेश्चन हट गए, फिर बचा आपका सत्तर क्वेश्चन, जो सेवेंटी क्वेश्चन बच रहे हैं वो आपके जो एग्जाम में आएगा क्वेश्चन वो हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा क्वेश्चन पेपर, तो आप उन सब चीज़ों को समझते ही हैं और जो भी जीके जीएस की जो टॉपिक रहती है वो बदली नहीं है। मतलब जो आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, इंडियन ज्योग्राफी पढ़ते हैं, इकोनॉमी पढ़ते हैं, पॉलिटी पढ़ते हैं, है तो चीज़ें वही। अगर आपने इंग्लिश की बुक से पढ़ा है तो है तो वही, बस आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में वो मिल जाता है, ठीक है। और बाकी मैं जो देती हूँ वो सिर्फ इसी वजह से रिवीजन के तौर पर दिया जाता है और सिर्फ इंपॉर्टेंट फैक्ट, ताकि आपका रिवीजन हो सके। उम्मीद करते हैं कि आपके ये जो डाउट रहे होंगे कि यूनिवर्सिटी एक्ट को लेकर मैं पढ़ूँ या ना पढ़ूँ, पढ़ूँ तो क्या पढ़ूँ, तो ये चीज़ें आप कंफ्यूजन दूर कर लीजिए अपनी, और आपको इसके लिए अलग से नहीं पढ़ना है, मैं बता दे रही हूँ। और किसी को पढ़ने का मन ही कर रहा है कि नहीं मुझे पढ़ना है तो आपको मैटर जो है गूगल पे करिए, आपको बहुत सारे मिलेंगे, पढ़ लीजिए, ठीक। लेकिन हमें सिर्फ इतना पढ़ना है जिससे मेरा काम हो सके, ज़्यादा पढ़ने की क्या ज़रूरत है, ठीक। उसके बाद जब आप कहीं भी सेलेक्ट हो जाएं, चाहे यहाँ पर चाहे जहाँ कहीं भी आपका जो उद्देश्य हो, तो फिर पढ़ते रहिए, पढ़ने की क्या उम्र है, ठीक है। तो बस यही इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी, क्योंकि आप लोग पूछ रहे थे कई बार से यूनिवर्सिटी एक्ट के विषय में। बाकी अगर आपको कोई वीडियो पर्टिकुलर चाहिए किसी भी चीज़ के लिए, और ऐसा नहीं है यूनिवर्सिटी, Allahabad University के लिए, किसी अदर वैकेंसीज़ के लिए भी प्रॉपर पढ़ाई से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलते हैं। जय हिंद।